नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Auto Infinity पर। दोस्तों, बढ़ती हुई महंगाई के साथ कार्स की Price भी आसमान छू रही है। तो अगर आपको अच्छे Features वाली कार चाहिए तो आपका बजट कम से कम seven to eight lakh rupees होना चाहिए। लेकिन कुछ कार्स ऐसी भी हैं जो अंडर 5 लाख रुपीज़ के बजट में वेरी करती हैं और जो इसी Price को जस्टिफाई करते हुए अच्छे Features प्रोवाइड करती हैं। लेकिन इस बजट की मार्केट में काफ़ी कार्स मौजूद होने की वजह से बायर्स कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सी कार खरीदें। तो इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम आपके लिए लाए हैं top five best cars under five lakh, जो best mileage, build quality and comfortable rides offer करती हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो। नंबर पाँच पर है मारुति suzuki alto 800। दोस्तों, इस कार को बच्चा बच्चा जानता है क्योंकि ये कार मारुति की अंडर 5 लाख रुपीज़ में बेहतरीन कार्स में से एक है। लोग पहले बोला करते थे कि हर 10 सेकंड्स में हाईवे पे एक स्विफ्ट देखने को मिलती है, लेकिन alto 800 के लॉन्च होने के बाद ये चीज़ बदलती हुई नज़र आई है। 2019 में alto 800 का मारुति ने एक फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च किया था और उसके बाद से तो जैसे इसकी सेल आसमान छू गई। दोस्तों, alto 800 एक Budgeted Price में बैलेंस्ड कार है जिसमें आपको petrol and CNG variant offer किया गया है। जिसमें अगर Price की बात करें तो पेट्रोल वेरिएंट की Price शुरू होती है 3.15 लाख रुपीस से और जाती है 4.25 लाख रुपीस तक। एंड सीएनजी वेरिएंट की Price शुरू होती है 4.7 लाख रुपीस से और जाती है 4.86 लाख रुपीस तक। बात करें माइलेज की तो कंपनी 22 किलोमीटर पर लीटर तक का माइलेज क्लेम करती है, जो कि इस कार की Price को देखते हुए इसे खास बना देता है। मारुति आपको alto 800 में पेट्रोल engine ऑफर करती है जो 40 bhp की पावर एंड 60 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। Alto 800 only manual transmission में अवेलेबल है, जिसमें आपको 160 Nm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। दोस्तों, alto में आपको silky silver, up down red and mojito green जैसे 5 टू 6 कलर ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। नंबर चार पर है रेनॉल्ट kwid. दोस्तों, रेनॉल्ट भी एक ऐसी कंपनी है जो Budgeted Cars के लिए फेमस है और इन्हीं Budgeted Cars में से एक नाम kwid का भी आता है। अगर अपन kwid के एक्सटीरियर की बात करें तो आपको मिलता है muscular front bumper, split headlamp setup, बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव Looks के साथ एलईडी डीआरएल्स। दोस्तों, kwid के सारे एक्सटीरियर्स को देखा जाए तो इस कार को मिलती है एक मिनी एसयूवी की पोजीशन। बात करें engine ऑप्शंस की तो इसमें आपको टू पेट्रोल engine ऑफर किए गए हैं। 0.8 लीटर पेट्रोल engine जो 72 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है एंड 1 लीटर पेट्रोल engine जो 91 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। दोस्तों, इस मिनी एसयूवी को लिस्ट में रखा गया है इसके मस्कुलर एंड अट्रैक्टिव Looks की वजह से। बात करें boot space and fuel tank capacity की तो आपको 279 लीटर का बूट स्पेस एंड 28 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी गई है।
बात करें Price की तो इस कार की Price 4.11 लाख रुपए से शुरू हो जाती है। Kwid में आपको six to seven colour options मिल जाते हैं, जिसमें white with black roof, outback orange जैसे यूनिक कलर्स भी इंक्लूडेड हैं। अगर इसके यूज़र रिव्यूज़ को देखें तो यह मिनी एसयूवी मार्केट में बहुत ज़्यादा पसंद करने वाली कार्स में से एक बन चुकी है, जो इस Price में इतने ज़्यादा मस्कुलर Looks जैसे piano black finish, central infotainment screen और साथ ही डुअल टोन हाईलाइट्स भी देखने को आपको मिल जाती हैं, जो इंटीरियर को ओवरऑल काफ़ी अट्रैक्टिव एंड सुंदर बना देती है। नंबर तीन पर है hyundai सेंट्रो। दोस्तों hyundai की सेंट्रो भी alto की तरह एक आइकॉनिक ब्रांड है और इस कार को भी बच्चा बूढ़ा सब नाम से ही पहचानते हैं, क्योंकि सेंट्रो बहुत ही ज़्यादा पहले लॉन्च हो चुकी थी, लेकिन ये पहले थोड़ी अलग दिखती थी, लेकिन आज की सेंट्रो स्टाइलिंग एंड Features के मामले में काफ़ी अलग दिखती है। दोस्तों 2021 की hyundai सेंट्रो को देखा जाए तो लगता है जैसे पूरी की पूरी कार ही बदल डाली है। इस कार को India की best and favourite family cars में से एक माना गया है, जिसमें आपको one petrol engine and one CNG engine offer किया गया है। पेट्रोल एंड सीएनजी दोनों ही engine 186 सीसी में अवेलेबल है। ये कार आपको manual and automatic both transmission में मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अब hyundai की सेंट्रो ऑटोमेटिक में भी अवेलेबल है, जो इस कार के मेजर चेंजेस में से एक माना गया है। ये एक फाइव सीटर कार है जो फोर सिलेंडर्स के साथ मार्केट में लॉन्च हुई है। बात करें boot space and fuel tank capacity की तो इस कार में आपको 235 लीटर का बूट स्पेस एंड 35 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी गई है। आपको डुअल टोन में इंटीरियर मिलता है ब्लैक एंड बेस कॉम्बिनेशन के साथ, जो इसको काफ़ी प्रीमियम बना देता है। और Features को देखें तो आपको मिलती है सेवन इंचेस की इंफोटेनमेंट स्क्रीन, जो इस कार के लिए किसी लाइटनिंग स्टार से कम नहीं है। बात करें Price रेंज की तो इस कार के पेट्रोल वेरिएंट की Price शुरू होती है 4.75 लाख रुपीज़ से और जाती है 6.45 लाख रुपीज़ तक। यहाँ पर बजट थोड़ा सा स्ट्रेच हो रहा है, लेकिन आपको लो मॉडल में भी काफ़ी अच्छे Features मिल जाते हैं। अब आते हैं सेंट्रो के माइलेज पे, तो कंपनी पेट्रोल वेरिएंट में 20 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज क्लेम करती है। तो दोस्तों ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस कार की Price बहुत ही ज़्यादा वर्थ रखने वाली Price है। ये कार आपको full seven to eight lakh rupees वाली कार जैसा फील करवाने वाली है। नंबर दो पर है मारुति suzuki s presso. दोस्तों ये कार इस लिस्ट में मारुति की दूसरी कार है और शायद इसीलिए मारुति को बेस्ट Budgeted cars के लिए जाना जाता है। दोस्तों s presso इस लिस्ट की नंबर दो पोजीशन होल्ड करती है अपने बेस्ट मिनी सेगमेंट एंड अपने लो बजट की वजह से। जहां दूसरी कार्स की एक showroom price four to five lakh rupees तक जा रही है, वहीं इस मिनी एसयूवी की एक showroom price only three point seven five lakh rupees है। इस कार में आपको one petrol engine and one CNG engine offer किया गया है। दोस्तों S Presso manual and automatic both transmission में अवेलेबल है, जिसमें कंपनी 21 किलोमीटर पर लीटर टू 31 किलोमीटर पर केजी तक का माइलेज क्लेम करती है।
s presso एक फोर सीटर मिनी एसयूवी है, जिसकी 3.5 मीटर की लेंथ एंड 1.5 मीटर की विड्थ दी गई है। बात करें boot space and fuel tank capacity की तो 55 लीटर की फ्यूल टैंक एंड 270 लीटर के लार्ज बूट स्पेस लेकर ये कार मार्केट में लॉन्च हुई है। दोस्तों s presso के एक्सटीरियर Looks को देखें तो फ्रंट हेडलैम्प से लेकर बैक टेल लाइट तक ये एक स्क्वायर शेप लुक देती है, जो इस कार को काफ़ी खास बना देता है एंड इसकी रोड परफॉर्मेंस को भी काफ़ी हद तक इनहेंस कर देता है। और बात करें इंटीरियर की तो इस कार का इंटीरियर बाकी कार से काफ़ी अलग दिया गया है। इसके फ्रंट में आपको सर्कुलर शेप एलिमेंट दिया गया है कलर मैचिंग के साथ, जो आपको काफ़ी अट्रैक्टिव लुक देता है। इस सर्कुलर एलिमेंट में आपको टच स्क्रीन सिस्टम मिलता है, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। दोस्तों, ये डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको याद दिलाएगा एक best luxury car Mini Cooper की, जिसमें आपको सेंट्रल में डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। और इन्हीं यूनिक Features की वजह से इस कार को नंबर दो पोजीशन पर रखा गया है। नंबर एक पर है tata tiago. दोस्तों, जहां बात Budgeted cars की आती है तो tata का पीछे रहने का सवाल ही नहीं उठता। tata tiago इस लिस्ट के नंबर वन पोजीशन होल्ड करती है अपनी बेस्ट सेफ्टी, बेस्ट Features की वजह से। दोस्तों, टॉप सेफ्टी tata का हमेशा से ही मेन मोटिव रहा है और शायद इसीलिए tata tiago को एनकेप द्वारा फोर स्टार रेटिंग दी गई है। tata की काफ़ी कार्स की आउटर लुकिंग एंड स्टाइलिंग कुछ हद तक सिमिलर दी गई है, जैसे tata tiago की styling Tata Nexon and Tata Altroz से काफ़ी हद तक सिमिलर है। बात करें पावर की तो tata का पावर में पीछे रहने का तो सवाल ही नहीं उठता। तो इसमें आपको मिलता है 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल engine जो 86 bhp की पावर एंड 115 Nm का टॉर्क जनरेट करता है। बात करें Price की तो इस कार की Price 5 lakh रुपये से शुरू हो जाती है। अब बात आती है माइलेज की, जो कि आज के टाइम पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। तो tata इसमें 19.8 किलोमीटर पर लीटर तक का माइलेज क्लेम करती है। बात करें इंटीरियर की तो आपको मिलती है fully fabric seats, dual tone interior के साथ, soft touching dashboard, large storage capacity पे आपको हर जगह देखने को मिल जाती है, यानी डोर्स पॉकेट्स में काफ़ी स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। बात करें boot space and fuel tank capacity की तो आपको 242 लीटर का large boot space and 35 litre की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी गई है। tata tiago में आपको flame red, white, Daytona grey and Arizona blue जैसे four to five colour options मिल जाते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो और ऐसी ही टॉप लिस्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।